मेरे चैनल में आपका पुनः स्वागत है। जल्द ही पर्यावरणीय परिवर्तन के कारण समुद्र का स्तर और तापमान बढ़ गया है। दिन के दौरान काम के घंटे व्यक्तियों के लिए अत्यधिक कष्टदायी हो गए हैं। वे रात के अंधेरे में काम करते हैं, प्रजनन करते हैं और सहयोग करते हैं, बल्कि अधिकांश तटवर्ती शहरी क्षेत्रों में समुद्र के बढ़ते स्तर से लड़ते हुए भी काम करते हैं। निकोलस स्क्रैच रेल मियामी में रहने वाला एक स्वसम्मानित निजी विशेषज्ञ अपने ग्राहकों के लिए थियोपेंटल को नियंत्रित करता है जो उन्हें स्मृति में मदद करने के लिए एक मशीन में रखता है। वह मियामी-डेड लीड अभियोजक के कार्यालय के लिए अस्थायी श्रम में अपने साथी एमिली "वाट्स" सैंडर्स के साथ काम करता है। किसी बिंदु पर एक ग्राहक मई रेबेका फर्ग्यूसन टहलती हुई आती है। वह उस गुम हुई चाबी को खोजने में उसकी सहायता का अनुरोध करती हुई दिखाई देती है जिसे वह खोज रही है। स्क्रैच तुरंत उसकी ओर आकर्षित हो जाता है। वह एक क्लब में उसका पीछा करना शुरू कर देता है जहां वह एक चैंट्यूज गायिका के रूप में काम करती है। स्क्रैच और मई तेजी से एक ही समय में आमने सामने गिर जाते हैं। स्क्रैच को पता नहीं चलता कि मई एक दवा विशेषज्ञ के लिए काम कर रही है जिसके उत्पाद में बाका नामक दवा शामिल है। स्क्रैच के साथ डेट के तुरंत बाद मई जल्द ही गायब हो जाती है और उसके पास केवल उसकी यादें ही रह जाती हैं। स्क्रैच हैचरी टैंक में खुद को भीग कर इन यादों को याद करने का प्रयास करता है, भले ही एमिली ने उसे ऐसा न करने की चेतावनी दी हो, क्योंकि इससे दिमाग को नुकसान हो सकता है। कुछ बिंदु पर स्क्रैच और एमिली को डीए द्वारा एक गलत काम करने वाले संदिग्ध, जो मई है, पर विसर्जन मूल्यांकन का निर्देश देने के लिए बुलाया जाता है। एक सीधा मामला जल्द ही स्क्रैच के रूप में गायब होने के बाद एक फिक्सेशन में बदल जाता है और फिर अपने अतीत की वास्तविकता से परिचित होने की लड़ाई में समाप्त हो जाता है। स्क्रैच की शीर्ष जांच के शिखर पर मामले का तथ्य उजागर हुआ। एक जमींदार के बेटे ने स्क्रैच को लुभाने और अपने ग्राहक एल्सा एंजेला सराफियान की यादों को छीनने के लिए मई को नियुक्त किया, जो विवाहेतर संबंधों में संलग्न थी। अपने पिता ब्रेड कुलेन के साथ मई और पतित police Connor Bluff Curtis Elsa और उसके बच्चे को ढूंढते हुए घायल हो गए। स्टाल एल्सा को मार देता है जबकि मई अपने बच्चे को भागने में मदद करने के लिए उस पर हमला करती है। कॉनर ने बाद में मई को मार डाला, हालांकि इससे पहले कि वह स्क्रैच को स्टाल की याद में एक संदेश छोड़ दे, जिस पर स्क्रैच उस समय चलता है। मई को पता चलता है कि वह वास्तव में उससे प्यार करती थी और उससे संपर्क करने का प्रयास करती थी, लेकिन साथ ही उसने अपना अवसर भी गंवा दिया। स्क्रैच सबूत लेता है और वाल्टर के बच्चे सेबेस्टियन मोजियन आरिया को प्रेरक शक्ति के रूप में उजागर करता है, जो अपने सौतेले भाई को अपनी विरासत नहीं सौंपने की कोशिश करने की उम्मीद करता है। वह ये भी पता लगाता है कि मई द्वारा बचाए जाने के बाद भी वह बच्चा कहाँ छिपा रहा है, पानी में एक सफ़ेद ब्रेस हाउस में, जहां मई मियामी आने से पहले कुछ समय तक रही थी। अपनी परीक्षा समाप्त करते हुए स्क्रैच हमेशा के लिए खुद को अपनी यादों में रखता है, कुछ हद तक अपनी गतिविधियों के लिए एक वाक्य के रूप में, जिसे अनंत काल के लिए एक कष्टदायी स्मृति के लिए कॉनर को पकड़ने की याद आती है।
तब ये पता चला कि पूरी फिल्म वास्तव में इस तथ्य के कई वर्षों बाद स्क्रैच की स्मृति में घटित हो रही है, जिसका अर्थ ये हो सकता है कि विशिष्ट सूक्ष्मताएं बिल्कुल वैसी नहीं है जैसी कि यह वास्तव में काम करती है। एक अधिक अनुभवी वॉट्स उसके करीबी दोस्त को ध्यान में रखते हुए दिखाई देते हैं मेमोरी टैंक उसकी पोती से जुड़ा हुआ है। स्क्रैच हैंडल, मस्तिष्क का एक गोपनीय विशेषज्ञ, अतीत के आकर्षक ब्रह्मांड की खोज करता है जब उसका जीवन नए ग्राहक मई द्वारा बदल दिया जाता है। उसके गायब हो जाने के बाद एक सीधा सा मामला एक समस्या में बदल जाता है और वह उसके संबंध में वास्तविकता से परिचित होने के लिए संघर्ष करता है। दूर के भविष्य में, जहां मियामी को अप्राकृतिक मौसम परिवर्तन के गंभीर परिणामों का सामना करना पड़ा और अनिवार्य रूप से कम हो गया, एक विशिष्ट मियामी वैज्ञानिक अतीत के खोए हुए या प्राचीन अवशेषों को पुनर्प्राप्त करने और उन्हें वापस लाने के संबंध में सबसे महान संदर्भों में से एक है, भाड़े के लिए श्रमिक। हालांकि, जब वह अपने किसी ग्राहक से कोई निजी मामला समझता है, तो स्थिति उलझ जाती है। देखने के लिए धन्यवाद। लाइक, सब्सक्राइब करना न भूलें।